स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये ICC women's T twenty world cup qualifier का जो ये फाइनल मैच खेला जाएगा Scotland women versus Sri Lanka women की टीम के बीच में। इस मैच के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों पे डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच सात मई रात नौ बजे से शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें टी ट्वेंटी का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट राउंड में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये एक बैलेंस विकेट रहता है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पे जो वुमेन्स के टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए हैं उसका जो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है वो एक सौ सोलह का रहा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो विकेट मिलते हैं वो पेस और स्पिन दोनों को मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस वेन्यू के बारे में थोड़ा सा और जाने तो total women's T twenty international के यहाँ पे भी तक सत्ताईस मैचेस खेले गए हैं, जिसमें से चौदह बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, तेरह बार यहाँ पे चेसिंग करने वाली टीम जीती है। यानी कि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बैटिंग फर्स्ट और सेकंड में कोई खास अंतर यहाँ पे रहा नहीं है। अब हम लोग यहाँ पे स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो जो यहाँ पे टोटल सत्ताईस मैचेस खेले गए हैं उसमें से तेईस बार एक सौ पचास के बिलो स्कोर रहा है, तीन बार एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में गया है और एक बार एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे स्कोर बना, यानी कि आप यहाँ पे देखोगे तो मोस्टली टाइम यहाँ पे जो स्कोर बना है वो एक सौ पचास के बिलो रहा है। तो आप ये चीज यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पेस वर्सेस स्पिन की बात करें तो जो लास्ट दस वुमेन्स टी ट्वेंटी के यहाँ पे जो मैचेस खेले गए हैं अगर आप लोग उनमें देखोगे तो यहाँ पे पचास विकेट पेसर्स को मिले, वहीं पचास विकेट स्पिनर ने भी निकाले हैं। यानी कि यहाँ पे आप लोग स्पिन और पेस दोनों को अपनी टीम में लेके चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहले बात कर लेते हैं स्कॉटलैंड वुमेन की टीम के बारे में। तो दोस्तों स्कॉटलैंड वुमेन की टीम की बात करें तो स्कॉटलैंड वुमेन की टीम ने इस सीरीज में टोटल अभी तक चार मैचेस खेले हैं, जिसमें से तीन जीते और एक हारा। और इन्होंने जो एक मैच हारा है वो श्रीलंका वुमेन के खिलाफ ही जो इस सीरीज में खेला था वही मैच ये टीम हार के आ रही है। अब हम लोग यहाँ पे स्कॉटलैंड वुमेन की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानेंगे, तो आप लोग वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करें सस्किया होरली की, यहाँ पे राइटी बैटिंग करती हैं, पार्ट टाइम ये ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी कराती हैं, बारह मैचेस खेले हैं, दो 75 रन है, 25 का एवरेज है, 3 विकेट भी है। ओपनिंग करने आती है, आप लोग चाहो अपनी स्मॉल लीग की टीम में भी ट्राई कर सकते हो। बाकी रिसेंट परफॉर्मेंस देखोगे तो शुरू का जो एक मैच रहा था, मतलब जो शुरू का पहला मैच रहा था उसमें अच्छा इनका परफॉर्मेंस रहा था, बाकी लास्ट के 4 मैचेस से फ्लॉप चल रही है। मेगन मकॉल है, राइटी बैटिंग करती हैं, राइट मीडियम ये भी बॉलिंग कराती हैं। 33 मैचेस खेले हैं, 172 इनके रन है, 11 का एवरेज है, 13 विकेट भी है। सॉरी दोस्तों, इस सीरीज में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बॉलिंग नहीं कराई है, प्योर बल्लेबाज के तौर पे खेल रही हैं। काथरीन ब्राइस अपनी टीम की मैन ऑलराउंडर है, अपनी टीम के कैप्टन है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, आपको लगभग 4 ओवर देंगी, प्लस अच्छी खासी बैटिंग भी कर लेती हैं। रिकॉर्ड देखना चाहो 45 मैच में ग्यारह सौ संतानवे रन हैं, 40 का एवरेज है, यहाँ पे इनके 46 विकेट भी है, तो काफी अच्छा रिकॉर्ड रखती है। इनके अलावा सारा ब्राइस है, विकेट कीपर बल्लेबाज है, कैथराइन ब्राइस की ये सिस्टर है, तो इनका आप यहाँ पे देखोगे तिरपन मैचेस खेले, 1207 रन है, 29 का एवरेज है। रिसेंट परफॉर्मेंस देखोगे तो उतनी अच्छी नहीं रही है, बाकी दोस्तों रिकॉर्ड काफी अच्छा रखती है। एलिसा लिस्टन है, राइटी बैटिंग करती है, 19 का इनका एवरेज है, रिसेंट परफॉर्मेंस लगभग ठीक ठाक सी इनकी रही है। प्रियानाथ चटर्जी है, righty batting, righter medium bowling डालती है, पार्ट मतलब बॉलिंग कराती है। बाकी ओवरऑल अगर आप रिकॉर्ड देखोगे तो उतना अच्छा इनका यहाँ पे है नहीं, आप लोग इनको जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में मैं स्मॉल लीग में मैं नहीं ले रहा हूँ, तो आप लोग इनको जीएल की टीम में लेके जा सकते हो। लॉर्ना जैक है, विकेट कीपर बल्लेबाज है, विकेट कीपिंग हालांकि दोस्तों ये नहीं कर रही है, विकेट कीपिंग यहाँ पे ब्राइस कर रही है, तो ये प्योर बल्लेबाज के तौर पे आपको खेलते हुए दिखेंगी और बैटिंग भी काफी नीचे आती है और थोड़ी सी एवरेज ऑप्शन है। इनके अलावा देखोगे कैथरीन फ्रेशर है, तो कैथरीन फ्रेशर है दोस्तों, इनका देखोगे 36 मैचेस खेले हैं, 40 विकेट निकाल चुकी हैं, अच्छा रिकॉर्ड रखती हैं। हालांकि रिसेंट फॉर्म देखोगे यहाँ पे 0 विकेट 2 ओवर, 0 विकेट 4 ओवर, 1 विकेट 3 ओवर, तो एक ही मैच में विकेट मिला है, बाकी उतना कुछ खास रहा नहीं है, तो आप लोग इनको जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। रचेल स्लेटर है, 18 मैचेस खेले हैं, 14 इनके विकेट हैं, थोड़ी सी वैसे अगर आप इनका भी देखोगे तो एवरेज ऑप्शन है, हालांकि रिसेंट परफॉर्मेंस इनका अच्छा रहा है। तो अगर यहाँ पे स्कॉटलैंड वुमेन की टीम पहले बॉलिंग कर जाती है तो आप लोग इनको यहाँ पे लेके जा सकते हो। हन्ना रैनी है, 36 मैचेस खेले हैं, 22 विकेट है, थोड़ी सी एवरेज ऑप्शन है, रिसेंट परफॉर्मेंस आप इनकी यहाँ पे देख सकते हो। आफता मकसूद अपने टीम की मैन स्पिनर है, काफी अच्छी बॉलिंग कराती हैं और रिसेंट फॉर्म भी देखोगे तो लगभग इनका अच्छा खासा रहा है, तो इनका भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो बेंच पर बैठने वाली हैं उन सबके आप लोग यहाँ पे स्टार्ट इसी तरह देख के चल सकते हो, आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखने को मिल जाएगा। बाकी आप लोग अगर यहाँ पे चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी दोस्तों इनमें से कोई भी खेलता है उसका स्टार्ट आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर मिल ही जाता है। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं श्रीलंका वुमेन की टीम के बारे में।
तो दोस्तों श्रीलंका वुमेन की टीम की बात करें तो श्रीलंका वुमेन की टीम ने इस सीरीज में अभी तक चार मैचेस खेले हैं और चार के चारों मैचेस ये टीम जीत के आ रही है, यानी कि काफी स्ट्रॉन्ग यहाँ पे टीम ये रहने वाली है। अब हम लोग यहाँ पे श्रीलंका वुमेन की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानते हैं, तो आप लोग वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करें चमारी अथापट्टू की, अपने टीम की इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, अपने टीम की कैप्टन है, ओपनिंग करने आती है, प्लस आपको तीन से चार ओवर की बॉलिंग भी देती है, तो बेस्ट कैप्टनसी की ऑप्शन रहने वाली है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखना चाहो काफी एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, 130 मैचेस में अट्ठाईस रन हैं, तेईस का एवरेज है, अड़तालीस विकेट विकेट है, काफी इंपॉर्टेंट रहेंगी। विस्मी गुनारत्ने है, अगर आप इनका ओवरऑल देखोगे 21 का एवरेज रखती हैं, थोड़ी सी एवरेज ऑप्शन है। हालांकि रिसेंट परफॉर्मेंस यहाँ पे अच्छी रही है क्योंकि सामने जो टीम है वो मतलब काफी वीक टीम थी, तो इस वजह से इन्होंने अच्छा खासा यहाँ पे परफॉर्म किया है, तो आप इनका भी यहाँ पे देख सकते हो। हर्षिता समाविक्रमा, ये प्लेयर दोस्तों टैलेंटेड है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है। अगर आप लोग श्रीलंका वुमेन की टीम में देखोगे तो चमारी अटापट्टू के बाद अगर कोई अच्छा प्लेयर है, अच्छा रिकॉर्ड रखता है तो वो समाविक्रमा है। हालांकि रिसेंट फॉर्म इनका उतना अच्छा नहीं है पर प्लेयर इंपॉर्टेंट है, तो अगर आप लोग रिस्क लेना चाहो तो आप लोग इनको अपनी स्मॉल लीग की टीम में भी ट्राई कर सकते हो जब श्रीलंका वुमेन की टीम पहले बैटिंग करे। हसनी परेरा थोड़ी सी एवरेज ऑप्शन है, बैटिंग भी थोड़ी सी नीचे आती है, तो मैं इनको स्मॉल लीग में नहीं लूंगा, आप लोग जीएल में ट्राई कर सकते हो। नीलाक्षी डी सिल्वा भी दोस्तों आपकी जीएल की अच्छी पिक है, टैलेंटेड खिलाड़ी है, थ्री राउंड पर बैटिंग करने आती हैं और अच्छी खासी ये बैटिंग कर लेती हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराती हैं, तो ये मुझे ठीक ठाक प्लेयर लगती हैं, तो आप लोग इनको जीएल में ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ पे कविसा दिलहारी है, इक्यावन मैचेस खेले हैं, तीन सौ सात इनके रन है, ग्यारह का एवरेज है, अड़तीस विकेट है, इनका भी लगभग अच्छा रिकॉर्ड है। आपको बैट बॉल दोनों से ये पॉइंट देंगे, हालांकि बैटिंग आने के चांसेस कम रहते हैं पर बॉलिंग से काफी अच्छे फॉर्म है, तो काफी इंपॉर्टेंट ये रहने वाले हैं। अनुष्का संजीवनी है, सिर्फ विकेट कीपिंग के लिए ही खेलती हैं, बैटिंग इनकी काफी कम आ पाती है क्योंकि बैटिंग करने नीचे आती है, और अगर आप ओवरऑल रिकॉर्ड भी देखोगे तो थोड़ी सी एवरेज ऑप्शन है। उदेश का प्रबोधनी है, छियानवे मैच में इकहत्तर विकेट है, रिसेंट अगर आप इनका परफॉर्मेंस देखोगे लगभग ठीक ठाक रहा है और फर्स्ट बॉलिंग में डेथ में भी आती है। सुगंधिका कुमारी है, तिहत्तर मैच में तिरपन विकेट है, इनका भी लगभग ठीक ठाक सा रिकॉर्ड है, रिसेंट आप लोग यहाँ पे इनका देख सकते हो। अचनी कुलसूर्या बत्तीस मैचेस में सोलह विकेट है, इनके ओवर भी कट जाते हैं और थोड़ी सी एवरेज ऑप्शन है, पर अगर श्रीलंका वुमेन की टीम पहले बॉलिंग करती है तो आप लोग रिस्क लेना चाहो इन पर ले सकते हो। इनोसी फर्नांडो है, काफी अच्छा रिसेंट में परफॉर्मेंस रहा है और रिकॉर्ड भी देखोगे तो लगभग ठीक ठाक है, तेईस मैच में छब्बीस विकेट है। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो बेंच पर बैठने वाली है उन सबके आप लोग यहाँ पे स्टार्ट्स इसी तरह देख के चल सकते हो। बाकी इनमें से कोई भी खेलता है उसका स्टार्ट्स आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर मिल ही जाता है।
अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग दोनों टीम्स के हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम्स ने हेड टू हेड में टोटल यहाँ पे दो मैचेस खेले हैं, जिसमें से दोनों के दोनों मैच श्रीलंका वुमेन की टीम ने ही विन किए हैं। तो आप ये चीज यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करें top picks by head to head, तो हेड टू हेड में ज्यादा कुछ जानने को है नहीं, यहाँ पे कुछ ही प्लेयर हैं जिन्होंने ठीक ठाक किया है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। चमारी अथापट्टू है, दो मैचेस खेले हैं, 145 इनके रन हैं, 145 का एवरेज है, काफी अच्छा है। कविसा दिलारी दो मैचेस खेले हैं जिसमें चार विकेट निकाले हैं। सुगंधिका कुमारी का एक मैच में दो विकेट है, उदेशिका प्रबोधिनी का यहाँ पे एक मैच में दो विकेट है। तो चारों के चारों आपको यहाँ पे श्रीलंका वुमेन की टीम के ही प्लेयर नजर आने वाले हैं, क्योंकि उन्होंने अच्छा किया है। तो आप लोग यहाँ पे सबका देख सकते हो। तो दोस्तों अब हमने यहाँ पे इस मैच के बारे में सब कुछ जान लिया, हर एक प्लेयर के बारे में जान लिया। अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है। पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है, तो जुड़ जाना। लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में अगर आप देखोगे तो आपके पास यहाँ पे तीन ऑप्शन है, ए लिस्टर है, एस ब्राइस है, ए संजीवनी है। अब यहाँ पे आपको ए लिस्टर लगभग टू डाउन पे बैटिंग करते हुए देखेंगे। रिसेंट परफॉर्मेंस देखोगे लगभग इनकी ठीक ठाक रही है, हालांकि ओवरऑल रिकॉर्ड एवरेज रखती हैं, एवरेज खिलाड़ी हैं, तो मैंने फिलहाल नहीं लिया, मैंने यहाँ पे एस ब्राइस को लिया है जो कि आपको लगभग यहाँ पे टू डाउन, सॉरी यहाँ पे दोस्तों लिस्टर आपको थ्री डाउन पे देखेंगी, ब्राइस टू डाउन पे देखेंगी, तो मैंने यहाँ पे ब्राइस को लिया है जो कि टू डाउन पे आपको बैटिंग देंगी प्लस विकेट कीपिंग भी अपनी टीम से करने वाली हैं, तो मैंने इनको पिक किया है। संजीवनी को भी यहाँ पे कुछ लोग ले रहे हैं पर इनकी भी यहाँ पे बैटिंग आती नहीं है, सिर्फ विकेट कीपिंग के लिए ही खेलते हैं, तो हो सकता है आपको विकेट के पीछे से ये पॉइंट दे जाए, बाकी उतनी अच्छी खिलाड़ी नहीं है। तो अगर आप इन तीनों में देखोगे तो ब्राइस बेस्ट है, मैंने इनको ही लिया, हालांकि ब्राइस का फॉर्म काफी खराब है, तो आप लोग चाहो तो ब्राइस की जगह लिस्टर को लेके जा सकते हो। मैंने फिलहाल ब्राइस को किया है। बैटिंग सेक्शन में देखोगे यहाँ पे मैंने वी राजापक्सा गुनारत्ने को लिया है जो कि ओपनिंग करने आ रही हैं, ठीक ठाक खिलाड़ी है, तो मैंने इनको लिया, रिसेंट में ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है। बाकी इनके अलावा देखोगे मैंने यहाँ पे समा विक्रमा को भी लिया है जो कि वन डाउन पर बैटिंग करने आती हैं, टैलेंटेड प्लेयर है, तो मैंने इनको लिया है। अब इनके अलावा सॉरी दोस्तों, तो मैंने यहाँ पे इनको लिया है। अब इनके अलावा अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे एनडी सिल्वा है, आप लोग इनको यहाँ पे जीएल में ट्राई कर सकते हो, ये भी अच्छी प्लेयर है, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराती है, हालांकि बॉलिंग उतनी ज्यादा नहीं कराई है पर अच्छी खिलाड़ी है। तो अगर श्रीलंका वुमेन की टीम पहले बैटिंग करती है, जीएल की आपकी पिक रहने वाली है, जीएल में ट्राई कर लेना। मकॉल भी आपके जीएल की ऑप्शन रहेंगी, ओपनिंग करती हैं प्लस ये बॉलिंग भी करा लेती हैं, तो इनको आप लोग जीएल में इनको भी ट्राई कर सकते हो। होरले को आप लोग चाहो तो यहाँ पे स्मॉल लीग में भी कर सकते हो, पर फिलहाल मैं नहीं ले रहा हूं क्योंकि सामने श्रीलंका वुमेन की टीम थोड़ी सी स्ट्रांग रहने वाली है और श्रीलंका वुमेन की टीम की बॉलिंग भी अच्छी है, तो हो सकता है इनको शुरू में जल्दी ले जाए, तो इस वजह से मैं फिलहाल नहीं ले रहा हूं। हसनी परेरा को आप लोग एक जीएल में ट्राई कर सकते हो। बाकी नीचे एल जैक उतनी अच्छी ऑप्शन है नहीं, तो मैंने यहाँ पे इन दोनों को पिक किया है। ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे तो यहाँ पे मैंने अटापट्टू को लिया है, के ब्राइस को लिया और यहाँ पे दिलारी को लिया है। इन तीनों को पिक किया है, तीनों इंपॉर्टेंट है। चटर्जी आपकी जीएल की पिक है, जीएल में ट्राई कर लेना, थोड़ी सी एवरेज ऑलराउंडर है। बाकी नीचे कोई नहीं खेल रहा है। बॉलिंग में देखोगे यहाँ पे मैंने आई फर्नांडो को लिया है, ए ए मकसूद को लिया है, आर स्लेटर को लिया है, इनके अलावा एस कुमारी है, प्रबोधनी है। अब दोस्तों अगर यहाँ पे स्कॉटलैंड की टीम पहले बॉलिंग करती है तब स्लेटर ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी। अगर स्कॉटलैंड की टीम बाद में बॉलिंग कर जाती है तो फिर हो सकता है मैं स्लेटर की जगह कुल सूर्या पर रिस्क ले जाऊं, क्योंकि फिर उस केस में ये भी आपको लगभग दो से तीन ओवर की बॉलिंग दे सकती हैं और विकेट लेके जा सकती है, तो ये रिस्क मैं ले सकता हूं। रैनी को यहाँ पे आप लोग ट्राई करना चाहो एक जीएल में कर सकते हो, बाकी यहाँ पे स्मॉल लीग में नहीं लेना है। बाकी यहाँ पे दोस्तों राणा वीरा अगर ये खेल जाती है ये काफी इंपॉर्टेंट है, खेलेंगे इंपॉर्टेंट है। बाकी नीचे यहाँ पे और कोई खास ऑप्शन नहीं है, तो मैंने यहाँ पे इन पांचों को लिया है। तो फिलहाल दोस्तों जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी अटेपट्टू को किया और मैं कप्तान मतलब इनको ही करने वाला हूँ। बाकी आपके पास यहाँ पे जो वीसी के अलग मतलब अदर ऑप्शन रहेंगे, अगर आप उनमें देखोगे तो यहाँ पे के ब्राइस अच्छी ऑप्शन है। इनके अलावा दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपके पास दिलहरी अच्छी ऑप्शन रहेंगी। अगर श्रीलंका वुमेन की टीम पहले बॉलिंग करती है तो आप लोग दिलहारी को कर सकते हो। इनके अलावा यहाँ पे फर्नांडो का जिस तरह से परफॉर्मेंस रहा है तो आप लोग इनको भी वीसी कर सकते हो, पर मेरे हिसाब से ये तीन थोड़ी सी ज्यादा बेस्ट है। आप लोग इनमें से जिसको करना चाहो कर सकते हो। तो फिलहाल मेरी ये टीम है, अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए thank you so much दोस्तों।